नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Practin Dexona tablet के बारे में। इस टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, कब तक लेना चाहिए, कैसे इसको छोड़ना चाहिए, क्या नुकसान है, क्या फ़ायदे हैं, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, ये Practin Dexona tablet जो आती हैं ये बहुत ही सस्ते दाम में मिल जाती हैं और इसका इस्तेमाल लोग मोटे होने के लिए करते हैं, सेहत बनाने के लिए करते हैं। तो दोस्तों, मेरे पास जो ब्रांड है वो Practin Dexona तो नहीं है, फिर भी सेम जेनरिक में है ये, तो सेम काम करती हैं, सेम ही फार्मूला होता है, सब कुछ बिल्कुल सेम होता है। तो दोस्तों, इसका इस्तेमाल जो आजकल के लड़के हैं, जो पतला है, दुबला है, खाना शरीर को नहीं लग रहा है और बहुत खाता पीता है फिर भी शरीर को नहीं लग रहा है, तो वो लोग शॉर्टकट में मोटे होने होना चाहते हैं, तो वो लोग इस टैबलेट का इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों, इसके नुकसान भी बहुत सारे होते हैं और वो भी मैं इस वीडियो में आपको पूरे बताऊंगा। दोस्तों, पहले इसके फ़ायदे जानते हैं, फ़ायदे तो नहीं कह सकते कि इसके साइड इफ़ेक्ट ही जान लेते हैं, इसको लेने से क्या होता है। तो इसको लेने से क्या हो जाता है, इन दोनों को खाने से कि शरीर जो है मतलब बनने लगता है, फुलावट आ जाती है शरीर में और चेहरा भर जाता है, वज़न बढ़ने लगता है और दुबला पतला शरीर मोटा हो जाता है, पिचके गाल जो होते हैं वो भर जाते हैं, मोटे हो जाते हो आप, भूख बढ़ जाती है आपकी, बॉडी बन जाती है और जो भी आप खाते हो आपके शरीर को लगने लगता है, ऐसा आपको लगता है। ये सब दोस्तों हकीकत नहीं है। आप इसे खाते हो, मोटे होते हो, ये बिल्कुल सही है, आपका वज़न भी बढ़ जाता है, लेकिन दोस्तों जैसे ही आप इसे बंद करते हो आपका शरीर वैसे का वैसा हो जाता है। आपको पता ही होगा, जो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं उनको सब पता है, ठीक है। तो इसको दोस्तों आप ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं, ठीक है। जो इसके साइड इफ़ेक्ट है वो मैंने बताए हैं, ये इसके नुकसान हैं, मोटे होना, वज़न बढ़ना, ठीक है। जो इसका मेन फ़ायदा है, जो तो इसका जो इसका जो फ़ायदा है Practin tablet का, साइप्रोहेप्टाडिन का, वो है कि भूख को बढ़ाना, यानी कि भूख खोलना। जिनकी भूख जिनको भूख नहीं लगती है, भूख मर गई है, वो लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं पाँच दिन दस दिन बस, ठीक है। इसका ये डेक्सामेथासोन टैबलेट है, ये एक स्टेरॉइड है। तो ये क्या करती है कि अब जल्दी जल्दी फटाफट इस टैबलेट के असर को दुगना कर देती है, हमारे शरीर में जो फुलावट आ जाती है इसी की वजह से आती है, ठीक है। ये भूख लगाती है और ये जो है फुलावट हमारे शरीर में कर देती है, यानी कि एक तरह का हमारे शरीर में खून का जो है पानी बन जाता है, सूजन आ जाती है, ठीक है, आप समझ रहे हो, आप पानी बना देती है खून का, और हमारे शरीर में ग्लूकोज़ की मात्रा इतनी बढ़ जाती है कि कई लोगों को खाते खाते क्या होता है कि उनकी हड्डियाँ इतनी कमज़ोर हो जाती हैं, इतने मोटे हो जाते हैं कि उनको उठने बैठने में भी दिक्कत हो जाती है। और फिर इनको लेने से क्या होता है कि दोस्तों आपकी आप और भी दवाइयाँ जो खाओगे उनका असर ही नहीं होगा। ये स्टेरॉयड है क्योंकि आपके शरीर में ये पूरी तरह से घुल गया है, खून में मिक्स हो गया है आपके। तो इसको दोस्तों अगर आप इस्तेमाल करना भी चाहते हो मोटे होने के लिए, वज़न बढ़ाने के लिए, तो आप कर भी सकते हो। ऐसा नहीं है कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप ना करो, कर सकते हो, लेकिन आप इसे तरीके से इस्तेमाल कीजिए। जैसे कि आप इसे लेना चाहते हो तो सुबह शाम दोनों में से एक एक टैबलेट ले लेना, खाना खाने के बाद लेना, ठीक है। और आप इसे लगातार इस्तेमाल जैसे कि 10 से 15 दिन कर लीजिए, ठीक है। फिर आप इसे धीरे धीरे छोड़ देना, जैसे कि सुबह शाम लेते थे, फिर एक एक टाइम लेने लगना, ले लेना, और फिर आप दो टाइम, फिर एक टाइम की जगह पे आप एक दिन छोड़ के लेना, ऐसे ऐसे धीरे करके दो दिन छोड़ के, तीन दिन छोड़ के, ऐसे आपने इसका इस्तेमाल करना है और धीरे धीरे इसको छोड़ देना है। 10 से 15 दिन मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपकी भूख उससे चालू हो जाएगी, जो भूख नहीं लगती थी आपको, ठीक है। और फिर अगर आप और भी जैसे मोटे होना चाहते हो तो आप इसे महीना भर भी ले सकते हो, डेढ़ महीना भी ले सकते हो। जैसे आप शरीर जैसे बन गया आपका, ठीक है, मोटे हो गए, आप सोचते हो बस इतना ठीक है, तो इसके बाद आपने धीरे धीरे छोड़ना है, जैसा कि मैंने बताया है। पहले एक दिन छोड़ के, फिर दो दिन छोड़ के, तीन दिन छोड़ के, ऐसे आपने इसको लेना है, धीरे धीरे इसको बंद कर देना है। तो ये देखो दोस्तों, इसके जो साइड इफ़ेक्ट है वो भी मैंने बता दिया है। और जो हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, पानी जमा हो जाता है शरीर में, हम सोचते हैं कि हम मोटे हो गए हैं, लेकिन आप इसे धीरे धीरे ही बंद करना, एकदम से बंद नहीं करना, ठीक है। और इसको डॉक्टर की सलाह के साथ ही इस्तेमाल करना, फार्मासिस्ट की सलाह से ही इस्तेमाल करना, क्योंकि इसके जो साइड इफ़ेक्ट है वो काफ़ी ख़तरनाक हैं। और जो इसके और भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जो नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं इसको लेने से नुकसान, जो बताता हूँ मैं आपको। इसको ज़्यादा आप इसे जैसे लेते हो आपको भूख ज़्यादा लगती है, फिर आप ज़्यादा खाना खाते हो, फिर आपके पेट में गैस बन जाती है, अपच होती है, कब्ज़ बन जाती है, दस्त भी लग सकते हैं, ये सब इसके और भी साइड इफ़ेक्ट हैं। तो ऐसे इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट हैं, आप इसे ना ही लें तो ही अच्छा है, ठीक है। और अगर लेना चाहते हो तो मैंने बता दिया आपको तरीका, बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेना है और धीरे धीरे छोड़ना है इसको, ठीक है। और और भी बहुत सारी दवाइयाँ आती हैं, मल्टीविटामिन्स ले लेना आप, ठीक है, उनको भी ले सकते हो साथ में, या फिर इसको बिल्कुल नहीं लेना। और मल्टीविटामिन्स आते हैं, ओमेगा थ्री फैटी फैटी एसिड वगैरह आते हैं, उनका इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी दवाई का इस्तेमाल नहीं करना है आपने, ठीक है। तो और भी प्रोटीन पाउडर वगैरह भी बहुत आते हैं, वेट गेनर बहुत आते हैं, तो उनका इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।